हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे इन चारों शेयर की, अदानी ग्रुप की, और टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। और कल जो है मैंने पूछा था कि ब्लैक स्क्रीन अच्छी लगती है या वाइट स्क्रीन, तो बिल्कुल जो है मिला जुला यहाँ पर जो है रुझान था। कहीं कुछ लोगों को ब्लैक स्क्रीन को पसंद है, कुछ लोगों को वाइट स्क्रीन। तो जो कम्युनिटी पोस्ट है उसके ऊपर हम पोल ही कर लेंगे, तो वहाँ पर भी आप देखा ज़रूर करें। अभी जो है ये वाइट स्क्रीन यहाँ पर लगाई हुई है और दोनों ही अगर देखें तो अच्छी ही लग रही है। फिलहाल देखते हैं आज के कारोबार की बात, तो मार्केट के अंदर गिरावट थी और अदानी ग्रुप के शेयर को अंदर जो है <clears throat> ज़्यादा गिरावट नहीं थी। आज इसके ऊपर एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी आई थी अदानी ग्रीन एनर्जी के ऊपर, इसके ऊपर हमने वीडियो भी बनाया है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि इससे जो है बाकी कंपनियों को, पूरे मतलब कि ग्रुप को तो नहीं, बाकी कुछ और कंपनियों को, अदानी की कंपनियों को भी जो है फ़ायदा हो सकता है। जैसे कि अदानी एनर्जी सॉल्यूशन यानी कि अदानी ट्रांसमिशन जिसका नाम था, क्योंकि वो जो है ट्रांसमिशन का काम करते हैं बिजली का। दूसरा अगर देखें तो अदानी एंटरप्राइजेस, क्योंकि वह मतलब कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है अगर उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो वो वहाँ पर भी उसको भी जो है फ़ायदा हो सकता है यहाँ पर, और ऐसा मुझे लग रहा है फ़िलहाल। आगे अभी देखते हैं Adani total gas की बात, छः सौ छत्तीस रुपये के आसपास का प्राइस। तो यहाँ पर आज जो है बाज़ार के अंदर अच्छी खासी गिरावट थी, एक परसेंट से ज़्यादा है कि निफ्टी की अगर बात करें तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें फ्रेंड्स। कल भी मैंने बोला था क्योंकि बाज़ार जो होता है, भले ही आप कैश मार्केट के शेयर के अंदर ट्रेड करते हो, एफ एंड ओ के अंदर ट्रेड करते हो या नहीं, लेकिन बाज़ार के अंदर जो है क्या हो रहा है वो भी आपको जो है जानना ज़रूरी है, क्योंकि बाज़ार का जो है असर काफ़ी हद तक जो है मतलब कि असर पड़ सकता है, भले ही आपके पोर्टफोलियो में जो भी शेयर हो। और फिलहाल देखिए तो इसके अगर बात करें तो छः सौ छत्तीस रुपये का प्राइस है। वॉल्यूम अगर देखें तो ठीक ठाक रहा, कुछ इसके अंदर ज़्यादा फेरबदल नहीं। तो इसके ऊपर हम डिलीवरी वॉल्यूम आज हम नहीं देखेंगे। फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज थोड़ा सा दूर है अभी, और जहां पर इसने सपोर्ट ले रहा था छः सौ पैंतीस छः सौ तीस के आसपास, अभी भी इसी लेवल के आसपास है, सपोर्ट नहीं तोड़ा है। और कल के जिनको जो नए व्यूअर्स हैं उनको मैं बता दूं कि कल ये इन्फीबीम का शेयर हमने शेयर किया था और आज इसके अंदर कमज़ोर बाजार के अंदर भी जो है सवेरे अगर देखें तो अच्छी खासी तेज़ी दी पाँच परसेंट के आसपास की, और वो भी अगर देखें तो ये अपने भाव के आसपास ही खुला था, ऐसा नहीं कि गैप अप ओपनिंग हुई थी। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आप नए हैं इस चैनल के अंदर। चलिए यहाँ पर देखें, जैसे कि ये निफ्टी का शेयर जो कि वीडियो जो है हमने बनाया है, आप देखें ज़रूर, और इसके ऊपर हम डेली अब अपडेट लाएंगे। तो आप इसको जो है थोड़ा सा जैसे अदानी के शेयर भी आप देखते हैं, मतलब कि वो निफ्टी का व्यूज़ भी आप ज़रूर देखें और दूसरे वीडियोस भी आप हमारे ज़रूर देखें। तो यहाँ पर जैसे कि आगे देखें तो ये पंद्रह मिनट का चार्ट हम लेने लगा है Adani total gas का, कि बार बार जो है अभी ये छः सौ तीस छः सौ पैंतीस के आसपास जो है ये परसों के दिन, कल के दिन भी ये अगर देखें तो इस तरीके से ये मतलब कि सपोर्ट ले रहा था। आज भी जो है इसी लेवल के आसपास ये सपोर्ट लिया और नीचे में तोड़ा नहीं एटलीस्ट इसने। और यहाँ पर अगर वीकली चार्ट इसका देखेंगे तो इसके अंदर भी जो है अभी ये कैंडल जो बन रही है नॉर्मल सी है, ना बेरिश है ना बुलिश है, थोड़ा सा ऊपर से जो है छः सौ पचास के आसपास का हाई बनाकर अभी ये नीचे में थोड़ा सा पंद्रह रुपये तेरह रुपये आया है। और यहाँ पर भी अभी देखें तो फाइव और नाइन वीक का मूविंग एवरेज छः सौ पचास के आसपास है, तो अभी ये रजिस्टेंट बना हुआ है, अगर इसके ऊपर निकलता है तो अच्छा रह सकता है। कल कल के दिन ऐसा लग रहा है कि बाजार के अंदर थोड़ा सा कंसोलिडेशन रह सकता है। हाँ, एक चीज़ है, हमने निफ्टी के जो है वीडियो उसके अंदर बात की थी कि फेड मीटिंग है एक, उसका जो है रिजल्ट का मतलब कि आज या कल आ सकता है, तो उसके ऊपर जो है बाज़ार की जो है सारी की सारी चाल जो है रह सकती है। और इंटरेस्ट रेट हाइक वो करते हैं या नहीं, तो वो देखना इंपॉर्टेंट है। तो वो वीडियोस आप ज़रूर देखें, कल का वीडियो भी ज़रूर देखें। आज की अगर बात करें इसके अंदर डेली चार्ट की, तो सपोर्ट और रजिस्टेंस अभी भी अगर देखें तो वही है जैसे कि नीचे में, क्योंकि अभी ये छः सौ तीस रुपये का जोन जो है सपोर्ट जो है थोड़ा सा चेंज हुआ है, क्योंकि वो जो है नज़दीक आ गया है, छः रुपये ही दूर है। तो पहला सपोर्ट जो है छः सौ बीस रुपये, दूसरा सपोर्ट जो है इसका यहाँ पर दिख रहा है वो है छः सौ रुपये के आसपास का जोन। और इसके ऊपर जो है हम वीकेंड के ऊपर जो है हम डिटेल में चर्चा करेंगे फंडामेंटल एनालिसिस भी, तो वो भी आप ज़रूर देखना Adani total gas, क्योंकि कई मुझे जो रिक्वेस्ट आई कि इसके ऊपर अब लेटेस्ट फंडामेंटल एनालिसिस कीजिए, क्योंकि आने वाले हफ्ते महीने में जो है इसके अब शायद हो सकता है कि अब क्वार्टरली रिजल्ट भी शुरू हो जाए, तो हो सकता है कि आने वाले महीने में जो है इसके क्वार्टरली रिजल्ट भी आए, तो लेटेस्ट इसके जो फाइनेंशियल एनालिसिस भी हम करेंगे इस वीकेंड के ऊपर। तो तब तक के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो सपोर्ट हमने देखा, अब रजिस्टेंस भी देख लेते हैं। तो जैसे कि ये 650 का जोन जो है अच्छा खासा तगड़ा रजिस्टेंस है, उसके बाद देखें तो छः सौ पैंसठ और 680 का जोन, तीनों के तीनों जो है रजिस्टेंस यहाँ पर दिख रहे हैं। और एक ये रेंज हमको सबको पता है कि 620 से 650 की 680 की जो रेंज है वो यहाँ पर जो बनी हुई है। और यहाँ पर भी कई लोगों ने, हमारे सब्सक्राइबर नहीं, क्योंकि मुझे कुछ लोगों ने कमेंट भी किए कि इसके अंदर छोटी ही सही लेकिन ट्रेडिंग भी की है कि ये नीचे में आते हैं तो बाय करते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस ज़रूर रखते हैं वो उसको। और उन्होंने भी कुछ जो है नया सीखा तो वो भी जो है हमें अच्छा लगा कि नीचे में खरीद कर ऊपर में बेचते हैं, यहाँ पर नीचे खरीदा फिर ऊपर बेचा, तो पाँच से सात परसेंट के आसपास की जो है कई बार इसने जो है ये एक मौका दिया था इसके अंदर जो है ट्रेडिंग का। और तो सपोर्ट और रजिस्टेंस इसके लिए देख लिए, और अब कल के दिन फिर से इसके अंदर देखेंगे। और कल भी अगर ऐसा ही लग रहा है कि थोड़ा सा इसके अंदर जो है कंसोलिडेशन हो सकता है मार्केट के अंदर, और आज ज़्यादा गिरावट नहीं रही तो वो चीज़ अच्छी रही। अब बात करते हैं अदानी ग्रीन adani energy solution की, तो इसके अंदर भी देखें तो आठ सौ पचपन रुपये का प्राइस है, जहाँ पर ये कल था इसी लेवल के आसपास इसने जो है क्लोजिंग दी है, बिल्कुल कोई चेंजेस नहीं। आप देख सकते हैं सिर्फ दस पैसे प्लस के ऊपर जो है बंद रहा है। ऊपर में देखें तो आठ सौ साठ रुपये का हाई बनाया, नीचे में 850 को फिर से तोड़ा था, वापस से ऊपर आया। तो दो दिन जो है ये 850 के ऊपर इसने क्लोजिंग दे रहा है, तो ये अच्छी थोड़ी सी जो है एक स्ट्रेंथ दिखा रहा है। अभी अगर मार्केट का कुछ साथ रहा, कुछ सपोर्ट रहा, तो इसके अंदर फर्दर तेज़ी भी आ सकती है, ऐसा लग रहा है। क्योंकि आप साफ साफ देख सकते हैं कि दो दिन जब से इसके ऊपर निकला 850 के ऊपर, तो यहाँ पर जो है इसके ऊपर ये बना हुआ है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा यहाँ पर जो है बिल्डअप हो रहा है। आज भी देखें तो 4.6 मिलियन के आसपास का जो है वॉल्यूम रहा, यानी कि 46 लाख के आसपास का। और यहाँ पर डिलीवरी कितनी उठी, तो ऑलमोस्ट यहाँ पर वो भी आप देख सकते हैं कि 24 लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है, वो भी 50 परसेंट। और यहाँ पर अगर वीकली चार्ट इसका अगर देखें तो पिछली बार भी हमने देखा था कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक वीकली चार्ट के ऊपर एक बड़ा सा जो है कप एंड हैंडल सा पैटर्न अभी ऐसा लग रहा है कि बन सकता है। याद रखिए बना नहीं है, आप खुद देख सकते हैं कि यह अगर देखें तो ये कप है, और ये जो है इसका हैंडल अगर ये जितना इसने हाई बनाया था 975 970 के आसपास का, अगर वापस से यहाँ तक अगर ये हाई बना लेता है तो ये जो है एक कप एंड हैंडल का पैटर्न बन सकता है। और उसके बाद अगर इसके अंदर ब्रेकआउट आता है तो ये हज़ार रुपये के ऊपर भी जा सकता है और बारह सौ रुपये तक जा सकता है। देखना बनता है कि आगे जो है चाल कैसी रहती है, लेकिन ये अभी पॉसिबिलिटी की यहाँ पर बात हो रही है। कप एंड हैंडल बना नहीं है लेकिन बन सकता है, अभी ऐसा लग रहा है। और ये वीकली चार्ट है तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा ये लंबा चार्ट भी है, ये भी आप देखिए एक एक कैंडल जो है ये पूरे हफ्ते की है। और फिलहाल देखें तो इसका तीनों ही जो मूविंग एवरेज है, खास करके इसके अंदर फाइव और नाइन वीक के मूविंग एवरेज के ऊपर है, अभी इक्कीस वीक का मूविंग एवरेज है तो थोड़ा सा नीचे है। तो यहाँ पर अगर ये प्रीवियस इसके इसने जो यहाँ पर एक छोटा सा हाई एक बाउंस बैक दिया था, हाई नहीं बल्कि ये यहाँ से लेकर यहाँ तक गिरा और उसके बाद तेज़ी आई, एक बाउंस बैक आया था, तो ये तकरीबन आठ सौ नब्बे के आसपास का था। अभी आठ सौ पचपन का प्राइस है, आठ सौ साठ रुपये के आसपास अभी ये जो है रजिस्टेंस फेस कर रहा है। अगर इसको क्रॉस करता है तो अब छोटे छोटे इसके अंदर जो है ये रजिस्टेंस बने हुए ऐसा लग रहा है। एक तो ये आठ सौ नब्बे के आसपास अगर इसको क्रॉस करता है तो अब ये जो है नौ सौ बीस रुपये तक जा सकता है ऐसा लग रहा है, क्योंकि वहाँ पर जो है इक्कीस वीक की मूविंग एवरेज है। तो नौ सौ से नौ सौ बीस अभी जो है ये एक रजिस्टेंस यहाँ पर इसके लिए हो सकता है। और अगर सपोर्ट की बात करें तो एकदम से नज़दीकी सपोर्ट यहाँ पर जो दिख रहा है आठ सौ पचास और आठ सौ तीस का जोन अभी जो है यहाँ पर ये थोड़ा सा मजबूत दिख रहा है इस लेवल के आसपास। एक छोटी रेंज बनी हुई है, लेकिन अगर मार्केट का साथ मिलता है तो थोड़ी सी इसके अंदर और तेज़ी आ सकती है ऐसा लग रहा है। आगे देखें अदानी एंटरप्राइज चौबीस सौ सत्तर रुपये के आसपास का प्राइस, और यहाँ पर कल ही हमने देखा था कि एक तो ये चौबीस सौ अस्सी रुपये के आसपास जो है एक सपोर्ट इसको मिल सकता है, इसको आज इसने तोड़ा और उसके बाद जो है चौबीस सौ साठ रुपये तक का लो बनाया और तीनों ही जो मूविंग एवरेज है उसके नीचे जो है इसने क्लोजिंग दी है। और कल भी इस एक्चुअली I think कल या परसों इसके ऊपर जो है हमने बात भी की थी कि आप ये कैंडल आप देख सकते हैं रेड कलर की, जब ये तीनों ही मूविंग एवरेज को इसने तोड़ा था तो थोड़ी सी स्ट्रेंथ में कमी आई है ऐसा लग रहा था। और आज देखिए इसके अंदर जो है ज़्यादा करेक्शन रहा दूसरे शेयर के मुकाबले अदानी के, जैसे कि अदानी एनर्जीज के अंदर देखा, adani total gas के अंदर देखा, अदानी ग्रीन एनर्जी के अंदर देखा, फ्लैट थे वो सब के सब। और इसके अंदर देखिए ये मूविंग एवरेजेस जो होती है दोस्तों वो काफ़ी मायने रखती है, इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ तीनों ही मूविंग एवरेज को तोड़ा था इसने, शायद पर, कल शायद छुट्टी थी तो परसों, और उसके बाद देखें तो आज इसके अंदर सवा परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली। और अब इसके वीकली चार्ट को देख लेते हैं, सपोर्ट और रजिस्टेंस अगर देखें तो अब जो है नेक्स्ट इसका जो सपोर्ट है वो चौबीस सौ बीस रुपये के आसपास दिख रहा है। फिलहाल अगर देखें तो आज का जो लो बनाया है, हो सकता है कि यहाँ पर अभी ये भी एक सपोर्ट जो है ये शॉर्ट टर्म के लिए बन सकता है। तो चौबीस सौ बीस रुपये इसलिए क्योंकि यहाँ पर इक्कीस वीक का मूविंग एवरेज है। और अगर अब रजिस्टेंस की बात करें तो वो जो है अब की बार अगर देखें तो पच्चीस सौ बीस रुपये के आसपास का एक जो है ये रजिस्टेंस दिख रहा है, एक से दो दिन की एकदम से शॉर्ट टर्म की बात करें तो। और आज का हाई जो, आज का हाई नहीं है, वीकली हाई अगर देखें तो पच्चीस सौ पचास रुपये के आसपास का बनाया था, लेकिन ये सौ रुपये की जो रेंज है इसकी के अंदर जो है कल रह सकता है, ऐसी यहाँ पर संभावना दिख रही है। तो इसको जो है आप सपोर्ट और रजिस्टेंस को ध्यान में रख सकते हैं। adani power की बात कर लेते हैं, इसके अंदर जो है आज फिर से गिरावट रही।
इसके अंदर भी देखें तो हमने पिछली बार ही बात की थी जब इसने 400 से 410 के आसपास जो है यहाँ पर एक, एक लंबा जो है एक हाई बनाया था। और साफ साफ अगर आप इसके अंदर देखें तो जैसे कि ये एक इस तरीके से चलता है कि पहले तेज़ी आती है, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन, फिर तेज़ी, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन, और एक संभावना यहाँ पर लग रही थी कि इसी तरीके का कंसोलिडेशन इसके अंदर हो सकता है और बिल्कुल वही हुआ। अभी भी देखें तो जिस लेवल के आसपास अगर देखें तो पिछली बार यहाँ पर इसने जो है एक सपोर्ट लिया था जो कि तीन सौ छियासठ रुपये के आसपास था। आज जो है उसी प्राइस के आसपास जो है यहाँ पर ये बंद हुआ है। तो यहाँ से इसके अंदर थोड़ी सी एक बाउंस बैक आया था, तो हो सकता है कल इसके अंदर वापस से थोड़ा सा बाउंस बैक आए और अब देखना बनता है कि बाउंस बैक कितना आता है। आज अगर बात करें फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज को तो इसने थोड़ा सा इसके नीचे ये बंद हुआ है। तो अब जो है एक ये जो है थोड़ा सा रेजिस्टेंट जो है सामने यहाँ पर लग रहा है, एक रेंज में फंस सकता है। नीचे में देखें तो सपोर्ट की बात करें तो और सपोर्ट और रेजिस्टेंट को देख लेते हैं। ऊपरी लेवल के ऊपर जो है अब ये फाइव और नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज को तोड़कर नीचे आया तो इसके ऊपर जाने में थोड़ी सी इसकी शॉर्ट टर्म के लिए एक से दो दिन की अगर बात करें तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। फेड की मीटिंग के अंदर क्या फैसला आता है उसके ऊपर भी डिपेंडेंट है कि उसके ऊपर, क्योंकि फेड की मीटिंग के ऊपर इंटरेस्ट रेट हाइक होता है या नहीं उसके ऊपर जो है मार्केट कैसा रिएक्शन करेगा इसके ऊपर जो है सब अब जो है निर्भर है। आई थिंक आज शाम या फिर कल शाम तक जो है कल रात तक जो है वो डिसीजन आ सकता है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर देखें तो अब सपोर्ट की बात करें तो जैसे कि एक तो ये सपोर्ट यहाँ पर बन सकता है जो कि 355 से लेकर 360 रुपये का जोन है, क्योंकि यहाँ पर इसने पहले रजिस्ट्रेशन लिया था तो यहाँ पर इसको एक सपोर्ट मिल सकता है। एक से दो दिन की यहाँ पर बात हो रही है। अगर बाई चांस इसको तोड़ता है तो इसका नेक्स्ट जो सपोर्ट दिख रहा है वो 335 से 340 रुपये के आसपास का जोन यहाँ पर दिख रहा है। और उससे भी पहले अगर मीडियम अगर देखें सपोर्ट की बात करें तो फिलहाल ये 21 दिनों का मूविंग एवरेज भी 350 के आसपास है, लेकिन आने वाले समय में ये 360 रुपये तक या फिर 355 से 360 तक आ सकता है, वो भी आप ना भूलें बिकॉज की ये अभी मूविंग एवरेज ऊपर जो है चढ़ रही है। और तो ये है इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि यहाँ पर अभी जो तीन सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का जो जोन है ये एक जो है रजिस्टेंस बन सकता है, बिकॉज कि यहाँ पर फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास का ये एक जोन है। अगर इसको पार करता है तब जो है फिर से ये तीन सौ अस्सी से तीन सौ पिचासी रुपये के आसपास, मतलब कि ये जोन जो है एक छोटी सी रेंज अभी जो है बनी हुई है ऐसा लग रहा है। अगर ये इसको पार करता है तब तो इसके अंदर जो है फर्दर तेज़ी आ सकती है, बाकी अदरवाइज अभी ये सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है ये ही यहाँ पर दिख रहे हैं। कल के दिन फिर से इसके ऊपर चर्चा करेंगे। और आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.